स्रीमती माननी डिंपल यादो जी से हमन रोध करेंगे, आएं और हम लोगों को सम्मूदिता डिंपल यौदो जिन्दा बाज डिंपल यौदो जिन्दा बाज तालीब जाके दोनों हाथों चे changat करिये आदरने अध्याक जी आदरने राश्य अध्लक जी आदरने रामगोपाल जी आदरने श्षी चंदर मिश्रा जी और उनकी पत्नी मंच पे आदरने जया जी एहमद असन जी किर्मोर नायनन्दा जी मंच पे उपस्त सभी समाजवादी पार्टी के नेतागर और जितने भी हमारे यूवा कारे करता जहां पे उपस्त है हमारे किसान भाई हमारी माताय भेने जो कम संख्या में है क्योंकि आप यूवा लोग सब आगे आगे हैं मेरा मानना है कि महलाओं को आगे जगह देनी चाहिए थी थोड़ी सी सभी नौजवान साथी, सभी पत्रकार बंदू जो आज यहां उपस्ते थे आप सभी को सबसे पहले मैं धन्यवाद देना चाहूंगी और विशेश रूप से कन्नौच की जंता को धन्यवाद देना चाहूंगी जो आज यहां पे आई है और उनका अभार में व्यक्त करना चाहूंगी क्योंकि उन्होंने दो बार सभाधी पार्टी को और मुझको यहां से सांसत बना के भेजा है और मैं सभश्ती हूँ जब आज मैं नमांकन भरके आई हूँ आप सब का आशरवाद और शुब कामना है समाजवादी पार्टी के साथ है अब तो अब तो गटबंधन भी साथ है और जैसा कि श्री राम गुपाल चाज़ा जी ने कहा है जहां जहां समाजवादी प्रत्याश्री खड़े होए वहाँ वहाँ में समाजवादी पार्टी को जिताना है और जहाँ जहाँ बस्पा के काडिडेट्स खड़े होए है वहाँ वहाँ में बस्पा को भारी मतों से जिताना है करनोज से समाजवादियों का बहुत गहरा और पुराना रिष्टा रहा है और जो सम्मान कनोज ने मुझे को दिया है और अखलेश जी को दिया है उसका मैं अभार व्यक्त करती हूँ और ये कहना चाहूंगी कि जिस तरह इस छेत्र का विकास लगातार पिछले 15-20 सालों में होता आया है आगे भी 15-20 सालों तक होता रहेगा अब जितनी हमारी थोड़ी बहुत माता यहां मौझूद है और जितने भी लोग यहां पे हैं जिनके बच्चे हैं तो मैं पूछना चाहूंगी यहां पे जितने भी लोग भरस्त हैं क्या क्योंकि मैं खुद एक माहूं तो मैं पूछना चाहूंगी कि आप लोग कि अपने ब टीक हमेश सरागी हमेश चांच चांच कल ही UPSC के रिजल्ट आये हैं और हम जानते हैं कि हमारे बच्चे अजिकारी बनने जा रहे हैं तो जो लोग मानते हैं कि देश के वो हर बच्चे को चौकिदार बना चाहते हैं तो मैं कहना चाहूंगी वे सरासर गलत है हमें चाहिए एक अच्छी सरकार को चाहिए है कि वो शिक्षा की तरब रोज हमारा एक जवान खौश का जवान रोज एक शहीद हो रहा है तो यह मैं समझती हूँ यह मौजूदा सरकार की नाकामी है कि रोज पुल्वामा की घटना बहुत ही दुखदाईग थी लेकिन पुल्वामा की घटना के बाद भी लगातार हमारे जवान वहाँ पे शहीद हो रहे हैं लगातार आतंगवाद बढ़ रहा है और माजूदा सरकार को ये मानना पड़ेगा कि उनकी सरकार जब से आई है हमारे शहीदों की शहादत में भड़ोतरी लगातार होती रह रही है अब महिलाओं के साथ लगातार उत्तर पदेश में अफराद बढ़ रहे हैं 2017 से आज 2019 से इस सरकारों ने ना केंद्र की सरकार ने और ना राज्य की सरकार ने कुछ किया है और लगातार और कल तो मत्रा की घटना ही आप जानते होंगे किस तरह एक महिला कॉंस्टेबल के बार तिजाब डाल दिया गया उसको जुलसा दिया गया तो ऐसी नाकारा सरकार को मैं समझती हूँ हम सब मिलके हटाने का काम करेंगे और इस देश को एक नई दिशा और इस देश को एक नई दिशा और एक वातावरन देने का काम करेंगे और जूटे वादो वाली सरकार कब जाने का समय आ गया है मैं आप सभी से पूरी उमीद करती हूँ मुझे पूरी उमीद है कि इस बार जादा से जादा लोग आप बटन दबा के समाजवादी पार्टी को विज़ई वनाएंगे और मैं विशेश धन्यवाद देना चाहूँगी मैं विशेश मैं विशेश धन्यवाद देना चाहूंगी मायवती जी का और शसी संद्रम इश्रा जी का जो आज यहाँ पर आप आए हैं अपना समय निकाल के यहाँ पर आके हमारे कारणवक्रम में आपने उपस्तिती दी है मैं आपका अभार और धन्यवाद देती हूँ और आप सभी का जो अतने सुभे से आप रुके हैं आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद अब